नमस्कार, TV20 NEWS पर प्रमुख खबरें आप अपने क्षेत्र की देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। आइए रूबरू कराते हैं आपके क्षेत्रों की तमाम खबरों से।
AZAMGARH के मुबारकपुर विधानसभा सीट से इस बार समाजवादी पार्टी ने अखिलेश यादव को प्रत्याशी बनाया है, जिससे वहां हर्ष है। लोग ढोल नगाड़ों से उनका स्वागत कर रहे हैं। मुबारकपुर से कई दावेदार थे, जिसमें मुख्य रूप से गुड्डू जमाली, चंद्रदेव यादव करेली, प्रसपा से प्रसपा कोटे से रामदर्शन यादव, लेकिन सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने अखिलेश यादव पर अपनी मुहर लगा दी है। ज्ञात हो कि 2017 में बसपा विधायक गुड्डू जमाली से महज 688 वोटों से पराजित हुए थे। अखिलेश यादव को टिकट मिलने से सपाइयों में हर्ष का माहौल है और वो जहां भी जा रहे हैं लोग उनका फूल मालाओं से स्वागत कर रहे हैं। TV20 NEWS संवाददाता से हुई बातचीत में क्या कुछ कहा सपा प्रत्याशी अखिलेश यादव ने, सुनिए।
चुनाव नहीं जीत सका, लेकिन लंबे समय से बहुजन समाज पार्टी का इस क्षेत्र पर कब्जा है। इस बात से मैं इनकार नहीं कर सकता, लेकिन मैं सिर्फ इतना ही भरोसा दिला सकता हूँ, विश्वास दिला सकता हूँ, जिस तरीके से मुबारकपुर के लोगों ने इस बार समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री अखिलेश यादव ने विश्वास व्यक्त किया है और जिस तरह से लोग स्वागत कर रहे हैं, चारों तरफ चर्चा है कि इस बार समाजवादी पार्टी यहाँ से चुनाव जीतेगी। और सिर्फ एक ही चाहत है मुबारकपुर के लोगों की कि उत्तर प्रदेश के अंदर समाजवादी पार्टी की सरकार बने और उस सरकार में मुबारकपुर से समाजवादी पार्टी का विधायक हो।
इस बार एजेंडा क्या होगा जो जनता के बीच में जो आप लोगों का चुनावी एजेंडा हो, जो चुनाव प्रचार करेंगे, क्या एजेंडा होगा? क्या?
हमारा घोषणा पत्र आ जाएगा, देख लीजिएगा। हमारा एजेंडा गरीब, किसान, मजदूर, छात्र, विद्यार्थी और बुनकर भाई रहते हैं, जिनको भारतीय जनता पार्टी की सरकार में पूरी तरीके से सताया गया है। हमारा एजेंडा वही है, सिर्फ सीधे सीधे एजेंडे पर काम करते हैं। और आप समझ रहे हैं, कोई समाजवादी पार्टी अकेले ही नहीं, बल्कि सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी, जनवादी पार्टी के संजय चौहान जी, केशव देव मौर्य अपनी पार्टी, तमाम लोग समाजवादी पार्टी को समर्थन दे रहे हैं। समाज का कोई ऐसा वर्ग और तबका नहीं है जो उत्तर प्रदेश के अंदर बदलाव नहीं चाहता है। सब लोग महसूस कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री महाघमंडी आदमी है और जिसने चुनाव में खराब से खराब भाषा का जितना भी इस्तेमाल हो सकता है, मैं नहीं कर सकता, उसका जुगजी कर रहे हैं। देश हमारा लोकतांत्रिक है, लोकतंत्र में सबको आलोचना करने का अधिकार है, लेकिन पदों पर बैठे हुए लोगों को मर्यादा नहीं भूलनी चाहिए। जिस तरीके से लगातार अनर्गल प्रलाप भारतीय जनता पार्टी और खुद मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं, उनको शोभा नहीं देता है। उत्तर प्रदेश की जनता उनको माफ़ करने वाली नहीं है। 2022 में उत्तर प्रदेश के अंदर समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी।